नमस्कार साथियों, आप सभी का एक बार फिर से जो है हिंदी कक्षा में स्वागत है। मैं संदीप तिवारी आपके सामने उपस्थित हूं। RJs 2024 के कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट जो है MCQs हम आज डिस्कस करने वाले हैं कि आप लोग जो है कैसे तैयारी करें। आप लोगों के मन में जो है हिंदी को लेकर के बहुत सारे सवाल होंगे कि हम हिंदी को कैसे सर सॉल्व कर सकते हैं, हिंदी में जो प्रश्न पूछे जाएंगे, हिंदी में कहां से प्रश्न आ सकते हैं। तो आज हम जो है या डिस्कस करने वाले हैं कि हिंदी में आप लोग कैसे तैयारी करें। हिंदी को लेकर के आप लोग कुछ सिलेक्टेड टॉपिक हैं जिन पर आप फोकस करें और वहां से ही आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो चलिए सबसे पहले चर्चा करते हैं। आज का जो है पहला क्वेश्चन है, सत्याग्रह शब्द का विग्रह क्या होगा। मतलब क्या है कि शब्द के शब्द के विग्रह की चर्चा भी की जाएगी। क्या चर्चा की जाएगी? शब्द के विग्रह की चर्चा भी की जाएगी। सत्याग्रह शब्द का विग्रह बताना है, सत्य और दूसरा क्या है, आग्रह। अब आपको इसका विग्रह बताना है, मतलब ये समास का क्वेश्चन है। समास में विग्रह होता है, समास में क्या होता है, विग्रह होता है। समास का प्रश्न है, ये प्रश्न कहां से है, समास से है। सत्य से आग्रह, अच्छा सत्य से आग्रह नहीं होगा, सत्य से आग्रह नहीं होगा। सत्य के लिए आग्रह, हाँ हो सकता है। सत्य को आग्रह, ये भी नहीं होगा। सत्य में आग्रह, ये भी नहीं होगा। सत्य के लिए आग्रह, आप कैसे हम अब इसको पहचानेंगे? तो सबसे पहले हमें जो है ये जो है कारक चिन्हों का ज्ञान होना चाहिए। क्या है कारक चिन्ह आपके? कर्ता ने कर्म को, ये कारक चिन्ह आपको आने चाहिए। कर्ता ने कर्म को करण से संप्रदान के लिए। तो दोस्तों ये आपको जो है याद करना होगा। यहां से आया ना संप्रदान, सत्य के लिए आग्रह। नेक्स्ट देखते हैं, देखिए जरा धनहीन शब्द में कौन सा समास है। धनहीन क्या शब्द है? धनहीन। धनहीन मतलब क्या है? ये क्या है? धन से क्या है भाई इसके पास? धन से क्या है ये? धन से हीन है।
कैसा व्यक्ति है? धनहीन व्यक्ति है। तो धनहीन, हीन मतलब बिना, किसके बिना है ये? धन से हीन है। कैसा है? धन से हीन है। तो क्या होगा यहां पर? द्वंद्व होगा क्या? नहीं होगा। बहुब्रीहि समास, ये भी नहीं होगा। कर्मधारय समास, कर्मधारय समास में क्या है? विशेषण विशेष की चर्चा की है, ये भी नहीं होगा। तो अभी बचता है आपका तत्पुरुष। इसमें जो है तृतीया तत्पुरुष से आया है। क्या आया है? से आया है, कर्ण से, कर्ण से के द्वारा तृतीया तत्पुरुष समास होगा। कौन सा समास होगा? तृतीया तत्पुरुष समास होगा। तो दोस्तों हिंदी में जो है ऐसे ही सरल और आसान शब्द पूछे जाते हैं, लेकिन कंफ्यूजन क्या है, हमें बेसिक नॉलेज होना चाहिए। हमें हिंदी ग्रामर का जो है बेसिक नॉलेज अगर होगा तो जरूर आप जो है अपना जो टारगेट लेकर आए, आरजेएस में आपका टारगेट है ये पंद्रह नंबर अचीव करने का, उसको जो है आप प्राप्त कर पाएंगे। चलिए मेरे साथ नेक्स्ट क्लास जो है, नेक्स्ट हम क्वेश्चन देखते हैं अन्वेषण। क्या शब्द है? अन्वेषण शब्द में आपको संधि बतानी है। सबसे पहले आपको संधि विच्छेद आना चाहिए। अन्वेषण बताना है हमें, क्या बताना है? अनु प्लस एषण, अनु प्लस एषण। बताइए जरा, अनु के उ और एषण में जो ए है, इस कारण से इस उ को क्या हो गया है? वा हो गया है। कहां होता है ये नियम? नियम, ये नियम कहां लगता है? ये संधि का नियम आपका लगेगा यण संधि में। कहां पर लगता है ये नियम आपका? यण संधि में। तो यहां पर वृद्धि संधि नहीं होगा, गुण भी नहीं होगा, दीर्घ भी नहीं होगा। अन्वेषण शब्द में आपकी यण संधि, ये आंसर आपका क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। एक एक करके आपको टॉपिक देखने हैं। आपने समास देखा, संधि देखी, नेक्स्ट देखते हैं जरा उत्कर्ष का विलोम, विलोम और पर्यायवाची शब्द, विलोम और पर्यायवाची शब्द, यहां से प्रश्न बनते हैं, यहां से प्रश्न जरूर बनते हैं, यहां से प्रश्न बनने की संभावना सौ प्रतिशत है। कितनी प्रतिशत है? सौ प्रतिशत है। हिंदी भाषा में विलोम और पर्यायवाची शब्द आने चाहिए। उत्कर्ष शब्द का विलोम बताइए जरा, उत्कर्ष शब्द का विलोम, उत्कर्ष शब्द का विलोम क्या होगा? परमोत्कर्ष नहीं जी, परमोत्कर्ष तो उत्कर्ष से भी बढ़ के हो गया, परम उत्कर्ष नहीं, इनमें से कोई नहीं, ऐसा तो होगा ही नहीं, इनमें से ही कोई होगा ना, चारों में से ही कोई एक होगा। बेस, हाँ, कई बार ऐसा भी हो जाता है कि तीनों नहीं होते हैं ऑप्शन, तो वो भी हमें ध्यान रखना है। ठीक है, क्या होगा? अपकर्ष, विकर्ष, विकर्ष तो नहीं होगा, अपकर्ष, उत्कर्ष, अपकर्ष। ठीक है, बढ़ना कमना, उत्कर्ष अपकर्ष। ठीक है, तो ये विलोम हो जाएगा, अपोजिट वर्ड होते हैं, जैसे बहुत आसान से होते हैं कुछ कुछ तो दिन का रात, सुबह का क्या होता है जल्दी बताइए, सुबह का क्या होगा? शाम। ठीक है, ये तो आसान हो गए, लेकिन यहाँ तो हम चर्चा कर रहे हैं उत्कर्ष अपकर्ष, उत्कर्ष अपकर्ष। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं जरा, पत्थर शब्द का पर्यायवाची। पत्थर, दिल पे पत्थर रखकर बोलना होगा। कैसे बोलना होगा? दिल पर पत्थर रखकर बोलना होगा। पत्थर क्या होता है? ठेला होता है, नहीं होगा। चिक्का, पहाड़, हम्म, पहाड़, पहाड़ नहीं होगा। क्या होगा? पाषाण होगा। इतिहास में एक पाषाण काल आया है, क्या आया है? पाषाण काल। पाषाण काल मतलब पत्थरों का समय, जब मनुष्य पत्थरों का समय, जब मनुष्य जो है अपने जीवन की शुरुआत इस धरती पर कर रहा था तो कहाँ रहता था? पत्थरों के बीच में, गुफाओं में रहता था। पत्थर को पाषाण कहते हैं, नोट कर लेना जरा ध्यान से, याद रखना कि पत्थर को क्या कहते हैं? पाषाण कहते हैं। पाषाण उसका सही पर्यायवाची होगा। हाँ, आज जल का पर्यायवाची, नदी का पर्यायवाची, पत्थर का पर्यायवाची, नदी, जल, वारी, जल के पर्यायवाची कौन कौन से हो सकते हैं? जल, बारी, और क्या होता है? है? पानी होता है कि नहीं होता है? पानी को ही तो जल कहते हैं, बारी कहते हैं। ठीक है, तो इस प्रकार से हमें पर्यायवाची, कमल शब्द के पर्यायवाची पूछे गए हैं। कमल शब्द के पर्यायवाची जरूर पूछे जाते हैं। कमल शब्द, कमल को क्या कहते हैं? पंकज कहते हैं। कमल को पंकज कहते हैं। जल में पैदा होता है, जलधि कहते हैं। ठीक है, तो इस प्रकार से जो है हमें पर्यायवाची शब्द भी आने चाहिए। पर्यायवाची शब्द के बाद क्या है? पर्यायवाची शब्द, हाँ, मुहावरा। यहां से भी प्रश्न बनते हैं। प्रश्न क्या है? तलवे चाटना मुहावरे का अर्थ बताइए।
मुहावरे जो है क्या होते हैं? ये भाषा को जो है उत्कृष्ट बनाते हैं। हम अपनी बात को मुहावरों में, मुहावरों के द्वारा कहते हैं। क्या कहते हैं? ये तो तलबे चाटना शब्द देखिए जरा, ये तो बड़ा ही जो है पूछा गया सवाल है। प्रशंसा करना, झगड़ा करना नहीं होगा, भला बुरा कहना, ये दो तो नहीं होंगे लास्ट वाले। प्रशंसा करना, खुशमदा करना, क्या होगा? प्रशंसा करना तलवे चाटना नहीं होता है, प्रशंसा तो किसी की भी की जा सकती है। फिर क्या है? खुशमदा करना। खुशमदा मतलब सामने वाले को खुश करना है। क्या कर रहे हैं कुछ लोग, तो क्या कर रहे हैं? तलवे चाटना शब्द जो मुहावरा है उसका जो अर्थ होगा वो होगा खुशामद। क्या होता है ये खुशामद? दूसरे लोगों को क्या कर देते हैं हम? खुश करना, खुशामद करना, ये होगा इसका सही आंसर। खुशामद करना, तलवे चाटना, खुशामद करना। नेक्स्ट देखते हैं जरा, आग शब्द कौन सा है? अर्थात उत्पत्ति के, उत्पत्ति के आधार पर, उत्पत्ति के आधार पर जो शब्द है वो आपका चार भागों में डिवाइड है। कितने भागों में? चार भागों में डिवाइड है। तत्सम, तद्भव, सॉरी तद्भव, देशज और विदेशी। तो अब जो एक शब्द आपके सामने लिखा हुआ है, क्या शब्द लिखा है? आग शब्द बताना है। तो आग का तत्सम होता है संस्कृत का शब्द। तत्सम क्या होता है? संस्कृत का शब्द, और उसका मीनिंग परिवर्तित नहीं होता, लेकिन शब्द परिवर्तित हो जाता है हिंदी में। क्या कहलाता है? तद्भव कहलाता है। और अंग्रेजी उर्दू भाषा के शब्द जो हैं, अंग्रेजी या फिर अरबी या फिर फारसी, अरबी फारसी भाषा के जो शब्द हैं वो क्या हैं आपके? वो विदेशी शब्द। और देशज क्या है? देशज शब्द कहलाते हैं आपके देशी शब्द। तो तद्भव शब्द अग्नि इसका सही शब्द होता है। क्या होता है? अग्नि। और अग्नि को तद्भव कहते हैं आग। तो आग शब्द का सही आंसर हो जाएगा आपका तद्भव। आग क्या होती है? ये तद्भव शब्द होता है। उत्पत्ति के आधार पे दोस्तों चार प्रकार के शब्द बताए गए हैं। तो आग शब्द कौन सा शब्द है आपका? तद्भव शब्द कहलाता है आग। नेक्स्ट देखते हैं उत्पत्ति के आधार पे कितने प्रकार के प्रश्न हैं। अभी मैंने आपको बता दिया उत्पत्ति के आधार पे चार प्रकार के प्रश्न होते हैं। पहला आपका याद रखिएगा जरा तत्सम, दूसरा आपका तद्भव, तीसरा आपका होता है देशज, और चौथा आपका जो होता है वो होता है आपका विदेशी शब्द। और जो हमारा आरजेएस का सिलेबस है, आरजेएस में एक और बात पूछी जाती है, अर्ध तत्सम। किसकी बात पूछी जाती है? अर्ध तत्सम। अर्ध तत्सम होता है तत्सम और तद्भव के बीच का जो भाग है वो कहलाता है आपका अर्ध तत्सम। तो इसके बारे में भी हम चर्चा करेंगे उत्पत्ति के आधार पर, लेकिन चार प्रकार के शब्द होते हैं। नेक्स्ट, अव्ययीभाव समास का एक उदाहरण यथाशक्ति सही विग्रह क्या होगा? मतलब शब्द समास का विग्रह भी पूछा जाता है। यथाशक्ति, यथाशक्ति याद रखना होगा आपको, कुछ सिलेक्टेड शब्द, यथा शब्द आपको याद रखना होगा। यथा का क्या है? जैसी शक्ति नहीं, जितनी शक्ति नहीं, यथा जो शक्ति ये भी नहीं, तो क्या होगा फिर? आंसर क्या है? यथा का आंसर होता है, यथा का अर्थ होता है अनुसार, और क्या हो जाएगा? शक्ति के, शक्ति के अनुसार, शक्ति के अनुसार क्या हो जाएगा आपका? यथाशक्ति, शक्ति के अनुसार। अच्छा, यथा समय हो जाएगा, क्या होगा? समय के अनुसार, यथा समय, समय के अनुसार। तो यथा से संबंधित जितने भी आपके शब्द बनेंगे उनमें जो उसका विग्रह होगा, जो उसका अर्थ आएगा, उसमें आपको शब्द याद रखना है। क्या रखना है? अनुसार लगेगा। यथा समय, यथा शक्ति, यथा आज्ञा, हम्म, यथा, यथा शब्द का मीनिंग आपका अनुसार होगा। नेक्स्ट देखते हैं जरा, वृक्ष पर पक्षी बैठे हैं, इस वाक्य में पर कौन सा कारक है? पर प्रश्न बहुत बार पूछा गया है। वृक्ष पर पक्षी बैठे हैं, कर्म, संप्रदान, अधिकार, अधिकरण और अपादान। देखिए जरा, कर्ता, कर्म, करण, संप्रदान, अपादान, संबंध, अधिकरण, ये होते हैं आपके कारक। और इनमें जो है इनके चिन्ह हैं, तो आपको ये याद कर लेने हैं। कर्ता ने, कर्म को, करण से, संप्रदान के लिए, अपादान से, अलग अर्थ में, संबंध का या के या फिर की, अधिकरण में, और होता है पर। प्रश्न आपका है वाक्य में पर का क्या है, तो आंसर आपका आ जाएगा, क्या आंसर होगा? अधिकरण। क्या हो जाएगा आपका? अधिकरण। अधिकरण में पर, ये दो इसके जो हैं क्या होते हैं? कारक चिन्ह होते हैं। तो कारक चिन्हों को भी आपको दोस्तों रटना है, कारक चिन्हों को भी याद करना है। कवि शब्द का स्त्रीलिंग बताइए। हिंदी भाषा में लिंग से संबंधित क्वेश्चन भी आते हैं, पुल्लिंग और दूसरा आपका स्त्रीलिंग। तो एक आपके सामने दिया गया एग्जाम्पल है कवि। क्या शब्द है? कवि। तो कवि शब्द का स्त्री क्या होगा? कवित्री? कवित्री नहीं, क्या होगा? कवित्री नहीं होगा, कवित्री भी नहीं होगा, तो क्या होगा फिर? आंसर क्या होगा इसका? कवित्री, कवित्री क्या होगा? स्त्रीलिंग कवि का होता है कवि। कवि शब्द को याद कर लीजिएगा जरा, कवि शब्द का स्त्रीलिंग होता है कब इत्री। तीसरा वाला इसका क्या हो जाएगा आपका? सही आंसर हो जाएगा कवित्री, कवि का कवित्री। विद्वान शब्द का, विद्वान शब्द का स्त्रीलिंग क्या होगा? विद्वान शब्द का स्त्रीलिंग होता है विदुषी, पूछा गया है ये भी, ठीक है। मोर का, मोर शब्द का स्त्रीलिंग क्या होगा? मोरनी। तो इस प्रकार से प्रश्न बनते हैं, पुल्लिंग स्त्रीलिंग से भी प्रश्न बनते हैं। आइए नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों, निम्नलिखित शब्दों में तत्सम शब्द का चयन कीजिए। अभी मैंने आपको बताया कि तत्सम क्या होता है। तत्सम होता है आपका संस्कृत का शब्द ज्यों का त्यों हिंदी में ले लिया जाए तो वो तत्सम कहलाता है। क्या कहलाता है दोस्तों? तत्सम कहलाता है। तो आप बताइए, अच्छा, अक्षर, आखर, आंसर आपके सामने दिखाई दे रहा है अक्षर। अक्षर जो शब्द है ये आपका तत्सम है। और फिर इसने अपनी यात्रा की तो फिर ये अक्षर से अक्षर बना। अक्षर कहाँ बना ये? अर्ध तत्सम में जाके, अर्ध तत्सम में जाके ये अक्षर बना। तत्सम आपका हो गया संस्कृत भाषा और अर्ध तत्सम आपकी हो गई प्राकृत भाषा।
ठीक है, और फिर ये आखर बना। क्या बना? आखर। ये आपकी हिंदी में जाके बना। और हिंदी को क्या कहते हैं आप? तद्भव कहते हैं। हिंदी को आप क्या कहते हैं? तद्भव कहते हैं। तो आप लोग अच्छे तरीके से समझ गए होंगे कि अक्षर शब्द जो है आपका ये तत्सम शब्द है। ये कौन सा शब्द है दोस्तों? तत्सम शब्द है। नेक्स्ट देखते हैं जरा, नेक्स्ट क्या है आपका? निम्नलिखित में से पुत्री शब्द का पर्यायवाची नहीं है। ये ध्यान भी देना है, है या नहीं है। ये नोट करने वाली बात है कि पुत्री शब्द का पर्यायवाची नहीं है। तनया, तनया पुत्री होती है, आत्मजा पुत्री है, अबला और दुहिता, यहां कंफ्यूजन हो जाता है, यहां जाके कंफ्यूजन हो जाता है। दुहिता शब्द भी पुत्री शब्द का पर्यायवाची होता है, तो अबला शब्द जो है यहां पर इसका सही आंसर हो जाएगा। अबला शब्द क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर हो जाएगा। पुत्री शब्द का अबला शब्द जो है पर्यायवाची है। क्या है? पर्यायवाची शब्द है। नेक्स्ट देखते, निम्नलिखित में से शुद्ध वाक्य बताने, मतलब वाक्य शुद्धि भी आपका टॉपिक है। क्या टॉपिक है आपका? एक वाक्य शुद्धि, यहां से भी प्रश्न बनते हैं। तुलसीदास ने रामचरित का प्रणयन किया, तुलसीदास ने रामायण का प्रणयन किया, तुलसीदास ने रामचरितमानस का परायण किया, या तुलसीदास ने रामचरितमानस का संयोजन किया। प्रणयन, परायण, संयोजन, इन शब्दों के मीनिंग भी आपको आने चाहिए। संयोजन तो क्या होता है? जोड़ने के अर्थ में होता है, किसी काम को बना देना, तो ऐसा तो नहीं हुआ है, संयोजन तो नहीं हुआ है। परायण क्या होता है? पढ़ना, पढ़ना भी नहीं है। तुलसीदास जी ने रामायण पढ़ी है क्या? रामायण और रामचरितमानस में भी नोट करना है, रामचरितमानस और रामायण। रामायण जो है वो वाल्मीकि ऋषि द्वारा लिखी गई रचना है। रामायण जो संस्कृत का महाकाव्य है, और रामचरितमानस हिंदी का महाकाव्य है। ये अंतर आपको स्पष्ट मैं यहां करना चाहूंगा कि रामायण और रामचरित ये दोनों अलग-अलग ग्रंथ हैं और इन दोनों के जो राइटर हैं, जो रचयिता हैं, वो भी अलग-अलग हैं। तो तुलसीदास ने रामायण का प्रणयन किया? बिल्कुल भी नहीं किया है। तुलसीदास ने तो रामचरित का प्रणयन किया है। क्या आंसर हो जाएगा इसका? रामचरित का प्रणयन किया है, बनाया है, रचना की है। क्या की है? रचना की है। तो यहां पर भी वाक्य की शुद्ध वाक्य भी आपसे पूछा जा सकता है कि कौन सा वाक्य शुद्ध होगा। नेक्स्ट देखिए, तद्भव शब्द बताना है। तद्भव आपका क्या होता है? तद्भव आपका होता है हिंदी भाषा का शब्द, हिंदी भाषा का शब्द। देखिए, गर्त, गायक, गबैया, अर्क। अब देखिए जरा, यहाँ पे आप लोगों को थोड़ा सा जो है आपको लग रहा होगा गायक हिंदी है, गर्त होता है गर्त, गर्त कहते हैं गड्ढे को, जो गड्ढा होता है उसको संस्कृत में गर्त कहते हैं। गायक, जी हाँ, संस्कृत का शब्द हो गया, तत्सम हो गया ये भी। अब गर्त हो गया, गायक हो गया, ये दोनों नहीं है। अब क्या बचा? गबैया और अर्क। अर्क किसे कहते हैं? अर्क कहते हैं अकौए को, जो अकौए का पेड़ होता है, फूल होता है, शिव को चढ़ता, अर्क कहलाता है। अकौआ, अर्क, ठीक है, सॉरी, अकौए को अर्क नहीं कहते हैं, खाकर को अर्क कहते हैं। अर्क, श्वेतार्क, सफेद अर्क, हाँ, अकौए को। और क्या कहते हैं? गबैया। ये हो जाएगा आपका हिंदी, बड़ा तेज गवैया है, गवैया मतलब गाने वाला। नेक्स्ट, जीजी, जिजीविषा। जीव शब्द इसमें दिख रहा होगा आपको, जीव शब्द अर्थ प्रकट करने वाला कौन सा वाक्य? जिजीविषा, वाक्यांश बताइए जरा। जानने की इच्छा रखने वाला, ग्रहण करने की इच्छा रखने वाला, किसी को जीतने की इच्छा रखने वाला, या फिर जिंदा रहने की इच्छा रखने वाला। मैंने कहा जिजीविषा में जीव शब्द है और जीव का संबंध किससे होगा? अपनी जिंदगी से होगा। किससे होगा? जिंदगी से। जिंदगी की अपनी रक्षा करना है। क्या करना है भाई? जिंदा रहना है। जिंदा रहेंगे तो कुछ ना कुछ अच्छा करेंगे। जिजीविषा, जिंदा रहने की इच्छा, जिंदा रहने की इच्छा, ये तो मनुष्य में सबसे ज्यादा होती है, ठीक है। जानने की इच्छा क्या कहलाती है फिर? जानने की इच्छा कहलाता है आपका जिज्ञासु। क्या कहलाता है? जिज्ञासु, जानने की इच्छा रखने वाला, ग्रहण करने वाला, ग्रहण करना ले लेना है, और किसी को जीतने वाला। आप जानते हो इंद्रजीत, इंद्र को जीतने वाला। तो जिंदा रहने की इच्छा जो है वो कहलाती जिजीविषा। एक बहुत कठिन शब्द है, थोड़ा सा ध्यान से पढ़िएगा। जीव शब्द इसमें बीच में दिख रहा है, जीव जो है, जीव शब्द जिंदा रहने के अर्थ में, जीव ही तो जिंदा रहेगा और कौन रहेगा। खूब मन लगाकर पढ़ो ताकि परीक्षा में प्रथम आओ। वाक्य में अव्यय क्या है? अव्यय से भी प्रश्न बनते हैं। अव्यय, अव्यय अर्थात अविकारी शब्द, अव्यय अर्थात अविकारी शब्द को हम क्या कहते हैं? अव्यय कहते हैं। कह रहे हैं खूब मन लगाकर पढ़ो। क्यों पढ़ो भाई? ताकि परीक्षा में क्या आओ, प्रथम आओ। अब इसमें आपको बताना है कि इसमें अव्यय क्या है। मैं, आओ, खूब, खूब क्या हो गया इसका? खूब क्या हो गया? ये तो विशेषण हो गया। ताकि, आंसर आपका हो जाएगा ताकि। ठीक है, सम, संयोग जो है समुच्चय बोधक अव्यय होता है, जोड़ रहा है दो वाक्यों को। किए हुए उपकार को ना मानने वाला क्या कहलाता है? किए हुए उपकार को ना मानने वाला क्या कहलाता है? जिसने उपकार किए और उसको कोई ना माने तो क्या कहलाता है? वो कृतज्ञ कहलाएगा क्या? अरे कृतज्ञ तो मानने वाला होता है, यहां पूछा गया है ना मानने वाला। कृतज्ञ होता है आपका एहसान मानने वाला। आप कृतार्थ नहीं किसी के लिए, कुलंगार नहीं, कृतज्ञ इसका सही आंसर हो जाएगा। कृतज्ञ का अपोजिट होता है कृतघ्न, नोट कर लीजिएगा जरा। कृतज्ञ इसका विलोम, कृतज्ञ का, कृतज्ञ का विलोम क्या होता है? कृतघ्न, कृतघ्न होता है। तो ये शब्द भी आपको याद रखना होगा। नेक्स्ट क्या है? अध्यादेश शब्द में उपसर्ग है। अध्यादेश शब्द में उपसर्ग है। प्रत्यय और उपसर्ग, प्रत्यय और उपसर्ग, ये भी हिंदी ग्रामर का मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है। यहां से प्रश्न बनते। अध्यादेश में उपसर्ग हमें बताना है। अद्य उपसर्ग है क्या? जी नहीं। आ उपसर्ग है? जी नहीं। देश, ये तो एक शब्द होता है। अधि होता है, क्या होता है? अधि एक उपसर्ग होता है। और कौन कौन से सर उपसर्ग होते हैं? परा होता है, परा होता है, अनु होता है, अब होता है, नी होता है, ठीक है, सु होता है। तो इस प्रकार से ये जो है प्रयोग, पराजय, अनुभव, अवनत, अवनति, अवनति है, निरोग, सुसंस्कार, स्वागत, ऐसे ना जाने कितने ढेर सारे शब्द जो हैं उपसर्ग से बनते हैं। चलिए अंतिम क्वेश्चन हम देख लेते हैं। अक्ल का पुतला मुहावरे का अर्थ है। मुहावरा, मुहावरा क्या है? मुहावरा खुद अपने आप में एक विदेशी भाषा का शब्द है, लेकिन मुहावरे का जो मीनिंग होता है वो एक जो है थोड़ा सा हमें कंफ्यूज कर देता है। हम लोग कंफ्यूज हो जाते हैं मुहावरे को समझने में। अक्ल का पुतला, अब पुतला, अक्ल का पुतला, इसको हम जो है इसका अर्थ नहीं ढूंढेंगे, हम इसको जो है समझेंगे कि ये किसके लिए प्रयोग होता है। अक्ल का पुतला मूर्ख होगा क्या? नहीं भाई, अक्ल से मूर्ख का कोई लेना देना नहीं है। मूर्ख होगा तो उसके पास अक्ल कैसे होगी? लॉजिक है, अगर अक्ल होगी तो वो मूर्ख क्यों होगा? ठीक है, हाँ, तो बुद्धिहीन भी नहीं होगा, फिर फिर तो निठल्ला भी नहीं होगा। होगा क्या? बुद्धिमान ही तो होगा अक्ल का पुतला। अरे बड़ा बुद्धिमान व्यक्ति है, क्या है? बहुत बुद्धिमान क्या है? बहुत बुद्धिमान व्यक्ति क्या कहलाता है? अक्ल का पुतला। तो ऐसे ना जाने कितने ढेर सारे ईद का चांद होना और ईद के मुंह में जीरा, और भी ढेर सारे जो है नाच ना जाने आंगन टेढ़ा। तो इस प्रकार से बहुत सारे मुहावरे होते हैं। हमें मुहावरों को भी पढ़ना होगा, लोकोक्ति को भी पढ़ना होगा। तो दोस्तों आई होप आप लोगों के लिए ये जो क्लास है ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है। मैंने यहाँ वो सब जो है प्रश्नों का चुनाव किया जो प्रश्न आरजेएस में हंड्रेड परसेंट जो है आने वाले टॉपिक हैं। कौन-कौन से टॉपिक आने वाले हैं मैंने यहाँ पर जो है चर्चा की है। उपसर्ग, समास, संधि, प्रत्यय, कारक चिन्ह, पर्यायवाची शब्द, वाक्यांश के लिए शब्द, मुहावरे, लोकोक्ति। तो ढेर सारे जो है टॉपिक हैं, लेकिन हम सिलेक्टेड टॉपिक पे अपना फोकस करेंगे। और आरजेएस में आपका जो टारगेट है पंद्रह प्रश्नों को हल करने का, इसको जरूर पूरा करेंगे। तो मिलेंगे अगली वीडियो में और कुछ नए प्रश्नों के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।